Pregnancy में कई महिलाओं के मन में ये सवाल आता है कि उन्हें लड़का होगा या लड़की। वहीं इस संदर्भ में हमारे बड़े बूढ़ों का मानना है कि प्रेग्नेंट महिला को कुछ ऐसे संकेत मिलते हैं जिनकी मदद से ये पता चल सकता है कि उनके गर्भ में लड़का है या लड़की। कंसीव करने के बाद से लेकर पूरे नौ महीने की प्रेगनेंसी तक मन में जो सवाल सबसे ज्यादा आता है वो यही है कि लड़का होगा या लड़की। अल्ट्रासाउंड में डॉक्टर आपको ये नहीं बताते हैं कि गर्भ में पल रहे शिशु का लिंग क्या है। हालांकि गर्भावस्था में दिखने वाले कुछ लक्षणों की मदद से आप जान सकती हैं कि आपको लड़का होगा या लड़की। इस वीडियो के जरिए हम आपको कुछ ऐसे संकेतों के बारे में बता रहे हैं जिनकी मदद से आप जान सकती हैं कि आपके गर्भ में लड़की है। तो चलिए जानते हैं क्या है सच। लड़की पैदा होने के लक्षण। कुछ लोगों का मानना है कि अगर प्रेगनेंसी में मॉर्निंग सिकनेस बहुत ज्यादा हो तो लड़की पैदा होती है। यहाँ तक कि हाल ही में हुई रिसर्च में भी बताया गया है कि प्रेगनेंसी में बीमार महसूस करने का संबंध शिशु के लिंग से हो सकता है। वर्ष दो हज़ार सत्रह में हुई स्टडी में पाया गया कि जिन महिलाओं के pet में लड़की होती है उन्हें लड़का पैदा करने वाली महिलाओं की तुलना में इम्यून सिस्टम के बैक्टीरिया के संपर्क में आने पर ज्यादा सूजन महसूस होती है। हो सकता है कि इसी वजह से लड़की पैदा करने वाली महिलाओं को प्रेगनेंसी में मॉर्निंग सिकनेस ज्यादा होती है। उन्हें ज्यादा बीमार या असहज महसूस हो सकता है। बहुत ज्यादा मूड बदलना। प्रेगनेंसी में हार्मोनल बदलाव के कारण अक्सर मूड स्विंग्स रहते हैं। ऐसा माना जाता है कि गर्भ में लड़की हो तो एस्ट्रोजन का स्तर अधिक रहता है, जिसकी वजह से बार बार मूड बदलता रहता है। हालांकि रिसर्च में इस बात की पुष्टि नहीं की गई है। गर्भावस्था में हार्मोन का बढ़ना और डिलीवरी के बाद कम होने का शिशु के लिंग से कोई संबंध नहीं है। पेट के आसपास चर्बी बढ़ना। यदि महिला के पेट के आसपास प्रेगनेंसी के दौरान चर्बी बढ़ रही है तो इसे लड़की होने का संकेत माना जाता है। हालांकि वैज्ञानिक तथ्य इस बात पर भी अपनी मुहर नहीं लगाते हैं। उनका मानना है कि प्रेगनेंसी में महिला का वजन उसके बॉडी टाइप के हिसाब से बढ़ता है। मीठा खाने का मन करना। अक्सर गर्भावस्था में क्रेविंग होती है।
माना जाता है कि अगर प्रेग्नेंट महिला को कुछ मीठा खाने की क्रेविंग हो तो ये लड़की पैदा होने का संकेत हो सकता है, जबकि नमकीन खाने का मन करना लड़का होने का संकेत हो सकता है। गर्भावस्था में होने वाली क्रेविंग से शिशु के लिंग के संबंध को लेकर कोई वैज्ञानिक प्रमाण मौजूद नहीं है। ऑयली और बेजान बाल। कुछ लोगों का कहना है कि गर्भावस्था में बालों का तैलीय और बेजान होने का मतलब गर्भ में लड़की होने से हो सकता है। हालांकि इस बात का कोई वैज्ञानिक आधार नहीं है। वहीं दूसरी ओर स्कैल्प पर तेल के उत्पादन में बदलाव आने का संबंध हार्मोनल या आहार में बदलाव से हो सकता है। अभी तक इस विषय पर कोई रिसर्च नहीं की गई है कि गर्भ में लड़का या लड़की होने पर किस तरह के संकेत मिलते हैं। आपने लड़का या लड़की होने के जितने भी संकेतों या लक्षणों के बारे में सुना या पढ़ा है, वो सब सुनी सुनाई बातें हैं और उनका कोई वैज्ञानिक प्रमाण अब तक साबित नहीं हो पाया है। अब आपके ऊपर है कि सच क्या है, हमारे बड़े बुजुर्ग या विज्ञान या डॉक्टर, लेकिन जो भी आपकी संतान हो वह स्वस्थ और तेज बुद्धि हो, यही हम चाहते हैं।